भले ही योगी सरकार सरकारी विद्यालयों में शिक्षा व्यवस्था को सुधारने के तमाम दावे कर रही है, लेकिन जमीनी हकीकत इससे अलग ही दिखाई दे रही है। ताज़ा मामला महराजगंज का है। यहाँ विद्यालयों में तैनात अध्यापकों ने बच्चों के हाथों में किताबों की जगह झाड़ू पकड़ा दिया। वहीं बच्चों से जब स्कूल का नाम पूछा गया तो झाड़ू लगाने के चक्कर में बच्चे ये भी नहीं बता पाए।
चार
किस क्लास में पढ़ती हैं?
दो
आपके विद्यालय का क्या नाम है? क्या नाम आपका है?
धर्मवीर पाँच
किस क्लास में पढ़ते हैं? स्कूल का क्या नाम है?
प्राइमरी।
कब से झाड़ू लगाते हैं ये? रोज लगाते हैं या कभी कभी?
रोज लगाते हैं अब को वो आते नहीं हैं।
कौन नहीं आता है?
हम ही
कितना दिन से झाड़ू लगा रहे हैं स्कूल में?
सर एक महीना हो गया।
शिक्षा को लेकर इस विद्यालय की हालत बेहद खराब है। इस विद्यालय का मुख्य गेट सालों से बंद है और पढ़ने वाले बच्चे पिछले हिस्से से प्रवेश करते हैं। इतना ही नहीं, विद्यालय में शिक्षक भी हमेशा गायब रहते हैं।
अभी आपके द्वारा यह संज्ञान में लाया गया है और तत्काल मैंने आपके सामने खंड शिक्षा अधिकारी सिसवा को वहाँ विद्यालय प्रेषित किया है और उनसे स्पष्टीकरण प्राप्त करते हुए उनके खिलाफ विभागीय कार्यवाही तदनुसार कर दी जाएगी।
हालांकि अधिकारी कार्रवाई करने की बात कर रहे हैं, लेकिन अब देखना यह है कि योगी सरकार के अधिकारी बच्चों के हाथों में झाड़ू पकड़ाने वाले अध्यापकों के खिलाफ क्या कार्रवाई करते हैं। Punjab Kesari टीवी के लिए महराजगंज से गुलाम गौस की रिपोर्ट।